This is Jyoti Verma. Today I am going to start with School Organization and Management Unit Third. Unit third का आज हम फर्स्ट टॉपिक कर रहे हैं जिसके अंदर हम करेंगे Supervision यानी पर्यवेक्षण क्या होता है। सबसे पहले इसके बारे में जानेंगे, पर्यवेक्षण का अर्थ क्या है, पर्यवेक्षण की क्या परिभाषा है, पर्यवेक्षण बेसिकली होता क्या है, किस लिए होता है और शिक्षा में यानी शैक्षिक पर्यवेक्षण क्या होता है, मीनिंग ऑफ educational supervision. तो इन चीज़ों के बारे में हम जानेंगे, then हम उसके बारे में पढ़ेंगे Scope, Objectives इसके क्या क्या होते हैं। Scope मतलब उसका क्षेत्र कहाँ तक फैला हुआ है विद्यालय के अंदर, Objectives क्या क्या है, क्या क्या उद्देश्य होते हैं पर्यवेक्षण करने के लिए, क्या क्या पर्यवेक्षण के कार्य होते हैं और क्यों जरूरत पड़ती है विद्यालय के अंदर पर्यवेक्षण यानी Supervision करने की या फिर किसी सुपरवाइजर की क्यों आवश्यकता होती है। सुपरवाइजर किसी भी तरीके से अगर हम माने तो एक प्रधानाध्यापक भी हो सकता है या अदर कोई टीचिंग स्टाफ हो सकता है या फिर स्कूल का इंचार्ज हो सकता है। Supervision का काम किसी को भी दिया जा सकता है, लेकिन बेसिकली Supervision के लिए मेन जो होता है वो प्रधानाध्यापक यानी प्रिंसिपल ही या फिर हेडमास्टर होता है, जो सारे कार्य को हर क्षेत्र में वो पर्यवेक्षण करता है अपने तरीके से, जिस तरीके से उसको अपने स्कूल को डेवलप करना है आगे और लोगों को यानी जो वहाँ के एम्प्लॉयज़ होते हैं उनको किस तरीके से गाइड करना है, ये प्रधानाध्यापक को पता होना चाहिए। तो बेसिकली सबसे पहले हम इसमें शुरू करेंगे पर्यवेक्षण क्या होता है, पर्यवेक्षण में क्षेत्र क्या है, उसके उद्देश्य क्या है, उसके कार्य क्या है और उसकी आवश्यकता क्या है। Now start with पर्यवेक्षण का अर्थ यानी मीनिंग ऑफ Supervision. तो इसमें क्या है, शाब्दिक दृष्टि से अगर हम देखें, अगर शाब्दिक दृष्टि से देख रहे हैं तो अंग्रेजी के Supervision का शब्द जो है, जो Supervision शब्द है, वर्ड है, उसका हिंदी में अनुवाद क्या है, पर्यवेक्षण। यानी Supervision का मीनिंग क्या है, पर्यवेक्षण। Supervision शब्द की दो शब्दों, जो Supervision शब्द है वो भी किससे बना है, दो शब्दों से मिलकर बना है, दो शब्दों के मेल से बना है। ये दो शब्द क्या क्या है, सुपर प्लस विजन। सुपर का अर्थ क्या है इसके अंदर, सुपर का अर्थ है अलौकिक, असाधारण या फिर दिव्य, और विजन का अर्थ क्या है, दृष्टि, अलौकिक दृष्टि। अगर हम इजी वे में इसको समझें तो पर्यवेक्षण क्या है, किसी भी चीज को इस तरीके से देखना जिसमें हम सुधार कर सकें, यानी सुधार के नजरिए से हम उसको देख रहे हैं। और पर्यवेक्षक का कार्य भी यही होता है कि किसी भी चीज में सुधार करना या फिर किसी को मार्गदर्शन प्रदान करना। नेक्स्ट हम देखेंगे शैक्षिक पर्यवेक्षण का अर्थ। अभी हमने देखा पर्यवेक्षण क्या होता है, अब अब देखेंगे हम पर्यवेक्षण जो है उसका अर्थ क्या है शिक्षा के माध्यम से अगर हम देखें, मीनिंग ऑफ educational supervision. शैक्षिक पर्यवेक्षण से अभिप्राय उस पर्यवेक्षण से है जो शिक्षा के क्षेत्र में किया जाता है। मतलब बेसिकली आपको पता ही है पर्यवेक्षण क्या होता है, ऊपर हमने देख ही लिया। तो अब आप शिक्षा से जोड़ सकते हैं इसको कि शिक्षा के अंदर शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए, ये शिक्षा के अंदर कोई भी इम्प्रूवमेंट करने के लिए अगर कोई भी पर्यवेक्षण किया जा रहा है तो वो क्या है, एजुकेशनल Supervision है, शैक्षिक पर्यवेक्षण है। आगे क्या है, अर्थात शिक्षा या विद्यालय के अंतर्गत बाह्य व आंतरिक, मतलब बाहर इंटरनल भी देखेंगे और एक्सटर्नल भी देखेंगे, बाह्य भी देखेंगे और आंतरिक भी देखेंगे, दोनों प्रकार के क्रियाकलापों यानी सारी एक्टिविटीज को देखकर ही क्या कर सकते हैं हम, सही प्रकार का मूल्यांकन करके उचित मार्गदर्शन द्वारा शैक्षिक विकास हेतु प्रेरित करना शैक्षिक पर्यवेक्षण है। बेसिकली क्या कहना चाह रहा है, इजी वर्ड्स में देखें हम, स्कूल में अगर हम शिक्षा से रिलेटेड कोई भी सुपरवाइजर जो है कोई भी कार्य कर रहा है Supervision के लिए या फिर उस चीज़ को इम्प्रूव करने के लिए शिक्षा में, तो वो एक Supervision होता है। और Supervision किस लिए होता है, जो स्कूल के बाह्य मतलब एक्सटर्नल वर्क होते हैं और आंतरिक यानी इंटरनल वर्क्स होते हैं। तो इन दोनों ही एक्टिविटीज़ को क्या करता है, वो मूल्यांकन करता है, उसको इवेल्युएट करता है। उसके बाद क्या करता है, उसमें कमियाँ निकाल के और दूसरों को मार्गदर्शन प्रदान करता है। यानी जो एम्प्लॉयज़ हैं अगर वो किसी चीज़ को करने में कोई कमी कर रहे हैं या फिर उस चीज़ को सही से नहीं कर पा रहे, उसमें और ज़्यादा इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है, तो सुपरवाइज़र क्या करता है, उस चीज़ के लिए उनको गाइडेंस प्रदान करता है, यानी मार्गदर्शन प्रदान करता है शिक्षा के विकास के लिए, यानी एजुकेशनल डेवलपमेंट के लिए। तो इसको क्या कहा जाएगा, शैक्षिक पर्यवेक्षण यानी educational supervision. नेक्स्ट हम देखेंगे पर्यवेक्षण की परिभाषाएं यानी डेफिनेशंस, डेफिनेशन ऑफ Supervision. तो इसमें एक डेफिनेशन हम देखेंगे। बेसिकली आपको एक या दो डेफिनेशन हर आंसर में लिखनी है। वैसे तो आप नॉर्मली किसी भी आंसर को डिस्क्राइब कर सकते हैं, लेकिन अगर आप एग्जाम में बैठे हैं और एग्जाम दे रहे हैं तो अगर आप इस तरीके से पॉइंट्स बनाएंगे जैसा कि मैं आपको दिखा रही हूँ। पहले हम, मैंने एजुकेशन का, सॉरी, Supervision का मीनिंग बताया, फिर educational supervision का मीनिंग बताया, फिर मैं आपको डेफिनेशन बता रही हूँ। तो इसमें क्या है, बर्टन के शब्दों में अगर हम देखें, पर्यवेक्षण का उद्देश्य शिक्षण का विकास करना है। Development of teaching is the aim of supervision. Next हम देखेंगे शैक्षिक पर्यवेक्षण के उद्देश्य, यानी जो हमारा educational supervision होता है उसके क्या क्या Objectives होते हैं, क्या उद्देश्य होते हैं पर्यवेक्षण करने के। तो इसमें है आगे शैक्षिक पर्यवेक्षण शिक्षण प्रक्रिया के अनुसार प्रक्रिया में सुधार, शिक्षा के स्तर को उन्नत बनाने में। मतलब जो शैक्षिक पर्यवेक्षण है यानी educational supervision है, वो शिक्षण प्रक्रिया जो टीचिंग प्रोसेस होती है उसमें सुधार या फिर शिक्षा के स्तर को उन्नत बनाने में, मतलब शिक्षा को यानी एजुकेशन को प्रमोट करने में सहायता देती है, या फिर शिक्षा से संबंधित अन्य गतिविधियां, मतलब अन्य कोई गतिविधि है शिक्षा से संबंधित तो उसके विकास में भी ये सहायता प्रदान करती है। यानी जो उद्देश्य है वो इन्हीं सब कार्य के लिए बने होते हैं, जिससे क्या होता है, टीचिंग प्रोसेस में सुधार होता है और स्टडी जो होती है, शिक्षक जो शिक्षा जो होती है उसमें और ज़्यादा उन्नति होती है।
आगे हम देखेंगे इसके उद्देश्य, जिसमें फर्स्ट है शिक्षा संबंधी नवीन गतिविधियों से परिचित करना, यानी शिक्षा से संबंधित जो भी छोटी से बड़ी कोई सी भी गतिविधि है उससे क्या करना, परिचित कराना। सेकंड है इसके अंदर शिक्षण प्रक्रिया को शक्तिशाली बनाना, मतलब जो टीचिंग प्रोसेस है उसको और ज़्यादा पावरफुल बनाना, ताकि जो टीचिंग है वो बच्चों के लिए और ज़्यादा बेनिफिशियल हो सके और बच्चे उससे प्रभावित हों। थर्ड है इसके अंदर शैक्षिक कार्यक्रम का उद्देश्य मूल्यांकन करना, यानी जो शैक्षिक कार्यक्रम होते हैं, शिक्षा से रिलेटेड कोई भी कार्यक्रम है उसका मूल्यांकन करना, यानी उसको इवेल्युएट करना कि वो किस हद तक सही है और क्या-क्या कमियां हैं उसके अंदर। फोर्थ है इसके अंदर मिलजुल कर उद्देश्य प्राप्त करने हेतु समूह को संगठित करना, मतलब पर्यवेक्षण किस लिए होता है, मिलजुल कर जो सारे काम किए जा सकते हैं, मतलब मिलजुल कर उद्देश्य प्राप्त करने के लिए जो ऑब्जेक्टिव हमें अचीव करना है उसके लिए एक समूह को संगठित करना, एक ग्रुप को बनाना। फिफ्थ है हमारा इसके अंदर शिक्षा के सामान्य उद्देश्यों से परिचित कराना, मतलब जो शिक्षा के सामान्य उद्देश्य हैं उससे परिचित करवाना। सिक्स्थ है इसमें हमारा सेवारत शिक्षकों की व्यावसायिक कुशलता को वृद्धि, व्यावसायिक कुशलता में वृद्धि करना, मतलब जो वहाँ पर शिक्षक है, जो टीचर्स हैं, उनकी जो व्यावसायिक कुशलता है, जो स्किल्स हैं, उसके अंदर क्या करना, वृद्धि करना, उसको और ज़्यादा प्रमोट करना और डेवलप करना, इम्प्रूव करना। सेवेंथ है इसके अंदर हमारा सामुदायिक सहयोग प्राप्ति के लिए, जो मतलब समुदाय के हिसाब से जो भी सहयोग है, किसी भी कम्युनिटी का जो सहयोग है, हेल्प है, उसकी प्राप्ति के लिए क्या करते हैं, विधियों व साधनों का ज्ञान कराना, मतलब जो विधियां होती हैं, जो भी उसमें टेक्निक्स होती हैं उसकी, या फिर जो भी उसके रिसोर्सेज साधन होते हैं उससे ज्ञान करवाना। एट्थ है संसाधनों की पारस्परिक समस्याओं का विश्लेषण करना, मतलब उसको, उसका एनालिसिस करना, किसका, संस्थानों की जो पारस्परिक समस्याएं हैं, मतलब कोई भी इंस्टीट्यूट है उसकी अगर कोई भी प्रॉब्लम है तो उसको एनालाइज करना और एनालाइज करने के बाद उसकी जो भी, जो भी उसके समाधान है उसको निकालना। नाइन्थ है इसके अंदर हमारा संस्थाओं की सभी गतिविधियों का मूल्यांकन करना, मतलब जो संस्थाएं हैं, इंस्टीट्यूट्स हैं, उनकी सभी गतिविधियों का, सारी प्रोसेसेस का क्या करना, मूल्यांकन करना या फिर इवेल्युएट करना उसको। तो ये थे हमारे Objectives ऑफ educational supervision, यानी शैक्षिक पर्यवेक्षण के उद्देश्य। नेक्स्ट हम देखेंगे शैक्षिक पर्यवेक्षण का क्षेत्र यानी Scope क्या क्या है, कहाँ तक ये Supervision, कहाँ तक पर्यवेक्षण फैला हुआ है। Scope ऑफ educational supervision, इसके अंदर क्या है, फर्स्ट हमारा पॉइंट, इसके अंदर हम कुछ पॉइंट्स पढ़ेंगे जिसमें फर्स्ट है पर्यवेक्षण और विद्यालय, मतलब पर्यवेक्षण कहाँ होता है, विद्यालय में होता है। तो पर्यवेक्षण का क्षेत्र अत्यंत व्यापक है, मतलब जो Supervision है, सुपरवाइजर जो भी काम करते हैं उसका क्षेत्र जो है, उसका Scope जो है वो पूरे स्कूल में हर जगह पर फैला हुआ है, बहुत ही वाइडर लेवल पर है। इसके अंतर्गत मानवीय व भौतिक संसाधनों के साथ साथ पाठ्यक्रम, शिक्षण विधियाँ, जो शिक्षण विधियाँ होती हैं, करिकुलम होता है या फिर टीचिंग मेथड्स, शिक्षण सिद्धांत जो भी टीचिंग प्रिंसिपल्स होते हैं या नियम होते हैं, डिसिप्लिन्स होते हैं या फिर मूल्यांकन यानी इवेल्युएशन, इन सभी को आपस में सम्मिलित करता है, मतलब इनसे ही सम्मिलित है। क्या पर्यवेक्षण और विद्यालय में जो पर्यवेक्षण होता है वो इन सभी चीज़ों से सम्मिलित है। सेकंड है इसके अंदर पर्यवेक्षण और शिक्षार्थी, यानी पर्यवेक्षण जो है Supervision जो है वो शिक्षार्थी यानी विद्यार्थी तक कैसे पहुँचता है। तो इसके अंदर है पर्यवेक्षण के अंतर्गत विद्यालय की साफ सफाई के साथ साथ छात्र अनुशासन, मतलब बच्चे डिसिप्लिन में रहें, उनकी व्यक्तिगत आदतें, मतलब जो उनकी पर्सनल हैबिट्स हैं, उनकी एक तरीके से किसी भी प्रकार की हैबिट है और सामान्य व्यवहार भी आता है, मतलब उनका नॉर्मल बिहेवियर या फिर उनकी पर्सनैलिटी या उनकी हैबिट्स या उनका अनुशासन यानी डिसिप्लिन, ये सारी चीज़ें, इन सभी चीज़ों को देखा जाता है किसके ज़रिए, पर्यवेक्षण के ज़रिए, Supervision के ज़रिए। और अगर इनमें कोई कमी होती है तो उससे उनका सुधार किया जाता है। थर्ड है इसके अंदर हमारा पर्यवेक्षण और शिक्षक एवं शिक्षण कार्य, मतलब पर्यवेक्षण किसके लिए, शिक्षक के लिए और शिक्षण कार्य के लिए, यानी super supervision for teacher and teaching works. तो इसके अंदर क्या है, पर्यवेक्षण शिक्षक की उन्नति और शिक्षण कार्य को श्रेष्ठ बनाने में सहायता कर सकता है। यानी जो ये Supervision है वो क्या कर सकता है, शिक्षक की उन्नति यानी टीचर की, टीचर के प्रमोशन के लिए, टीचर को और ज़्यादा इम्प्रूव करने के लिए उसकी स्किल्स को और शिक्षण कार्य मतलब जो भी टीचिंग वर्क्स हैं उसको और ज़्यादा श्रेष्ठ बनाने के लिए और ज़्यादा अच्छा बनाने के लिए, उसकी प्रोग्रेस करने के लिए सहायता करता है। क्या करता है, पर्यवेक्षण यानी सुपरवाइजर अगर कमियां निकालेगा तो ही उन कमियों को इम्प्रूव किया जा सकता है और वह यह सहायता कर सकता है कि किस प्रकार शिक्षकों का चयन किया जाए, मतलब टीचर्स का सिलेक्शन किस प्रकार किया जाए, ये पर्यवेक्षण द्वारा हो सकता है। उनकी नियुक्ति, स्थान परिवर्तन, आपसी समझौता किस प्रकार किया जा सकता है, मतलब सुपरवाइजर टीचर के सिलेक्शन से लेके उसकी स्किल्स को इम्प्रूव इम्प्रूव करने से लेके टीचिंग मेथड से लेके हर चीज़ में अपना एक योगदान देता है और उसको सुधार करने में आ, कोई भी प्रयास करता है। नेक्स्ट हम देखेंगे पर्यवेक्षण और समुदाय। पर्यवेक्षण और समुदाय मतलब जो Supervision है वो किसके लिए है, समुदाय के लिए, यानी किसी भी कम्युनिटी के लिए। पर्यवेक्षण के अंतर्गत सामुदायिक क्रियाओं को भी सम्मिलित किया जाता है, यानी जो पर्यवेक्षण है उसके अंतर्गत क्या किया जाता है, सामुदायिक क्रियाओं को भी सम्मिलित किया जाता है। जो समुदाय के कार्य होते हैं उनको भी इंक्लूड किया जाता है इसके अंदर, क्योंकि जिस समुदाय में विद्यालय स्थित है, मतलब जो समुदाय, जो कम्युनिटी है वहाँ पर, और वहाँ पर जो विद्यालय है, विद्यालय स्थित है, उस समुदाय के लिए विद्यालय क्या कार्य कर रहा है और विद्यालय सामुदायिक क्रियाओं में भाग ले रहा है या नहीं, तो ये चीज़ ज़रूरी होती है जाननी, जो एक पर्यवेक्षण के द्वारा ही जानी जाती है और उसमें पर्यवेक्षण द्वारा ही इम्प्रूवमेंट किए जाते हैं। फिफ्थ पॉइंट है हमारा इसके अंदर पर्यवेक्षण और प्रशासन, यानी जो एडमिनिस्ट्रेशन है, जहाँ पर जैसा कि एग्जामिनेशन से रिलेटेड, स्कूल के सारे एम्प्लॉयज़ से रिलेटेड और स्टूडेंट से रिलेटेड या अदर किसी एग्जामिनेशन या किसी भी फीस से संबंधित, मतलब सारा जो डाटा जहाँ रखा जाता है या उसके लिए जो भी कार्य किया जाता है उसे कहते हैं प्रशासन। और इसका भी एक पर्यवेक्षण या फिर इसके लिए भी Supervision की आवश्यकता पड़ती है कि सारा काम किस तरीके से किया जा रहा है, जो एम्प्लॉयज़ एडमिनिस्ट्रेशन में वर्क कर रहे हैं वो ठीक से कर रहे हैं या नहीं। विद्यालय प्रशासन में प्रधानाध्यापक का स्थान महत्वपूर्ण है, मतलब जो प्रशासन है वहाँ का एडमिनिस्ट्रेशन है उसमें भी प्रधानाध्यापक की एक मुख्य भूमिका है। इससे अतिरिक्त कार्यालय से संबंधित कार्यकर्ता व अधिकारी, मतलब जो वहाँ के एम्प्लॉयज़ हैं, कार्यकर्ता हैं या जो वहाँ के अधिकारी हैं, ऑफिसर्स हैं, प्रशासनिक कार्यों में सहायता करते हैं। वार्षिक बजट, हिसाब किताब आदि इसके अंदर देखे जाते हैं। आगे हम देखेंगे हमारा सिक्स्थ पॉइंट जिसके अंदर है पर्यवेक्षण और पाठ्य सहगामी क्रियाएं, यानी जो पर्यवेक्षण है वो पाठ्य सहगामी क्रियाओं के लिए कैसे वर्क करता है। शिक्षा का उद्देश्य बालक का सर्वांगीण विकास है। ये तो ऑब्वियस सी बात है कि जो शिक्षा का उद्देश्य होता है वो क्या होता है, बालक का सर्वांगीण विकास, मतलब ऑल ओवर डेवलपमेंट और ऑलराउंड डेवलपमेंट होता है। सर्वांगीण विकास के लिए पाठ्येतर के साथ साथ पाठ्यक्रम यानी जो हमारा करिकुलम होता है, सहगामी क्रियाएं आवश्यक हैं। खेलकूद, सांस्कृतिक कार्यक्रम, क्लब निर्माण, विद्यालय मैगजीन तैयार करना इत्यादि, मतलब जो सहगामी क्रियाएं होती हैं शिक्षा से रिलेटेड, उन सारी चीज़ों में भी पर्यवेक्षण यानी Supervision की आवश्यकता होती है। और जो सुपरवाइज़र होता है वो इस चीज़ को देखता है कि सारी क्रियाएं ठीक से चल रही हैं या नहीं। नेक्स्ट हम देखेंगे इसके अंदर पर्यवेक्षण और अनुसंधान कार्य। तो अनुसंधान कार्य जो होते हैं उसके लिए भी पर्यवेक्षण की आवश्यकता पड़ती है। इस पे आगे है अनेक समस्याएं प्रतिदिन संस्था में सम्मुख रहती हैं। ये छात्रों से संबंधित, विकास से संबंधित तथा अन्य क्षेत्रों से संबंधित हो सकती हैं। मतलब ये छात्रों से संबंधित भी, यानी जो स्टूडेंट्स होते हैं उनसे संबंधित भी हो सकती हैं, विकास से संबंधित भी हो सकती हैं, यानी उनके डेवलपमेंट से, या फिर अन्य किसी क्षेत्र जो आ, किसी भी प्रकार का एक आ, जो समस्या उत्पन्न हो सकती है उसके रूप में हो सकती है। आगे है इसके अंदर ये समस्याएं क्यों पनप रही हैं, इसके कारण का पता लगाना और समाधान ढूंढना पर्यवेक्षण के अंतर्गत आता है। यानी जो सुपरवाइजर होता है वो क्या करता है, सारी समस्याओं को जो उसके कारण है, कॉजेज हैं, उसका पता लगाता है क्यों हो रही हैं ये समस्याएं, और फिर उसका समाधान ढूंढता है पर्यवेक्षण के जरिए यानी Supervision के जरिए।
नेक्स्ट हम देखेंगे पर्यवेक्षण, शैक्षिक पर्यवेक्षण के कार्य यानी educational sorry functions of educational supervision. तो Supervision जो होता है शैक्षिक क्षेत्र में उसका क्या क्या, उसके क्या क्या कार्य होते हैं स्कूल के अंदर। तो सबसे पहला इसके अंदर नीतियों का निर्धारण करना, मतलब जो नीतियां बनानी है, जो पॉलिसीज बनानी है उनका निर्धारण करना। शिक्षा स्वउद्देश्य क्रिया है, उद्देश्य प्राप्ति के लिए उपयुक्त नीतियों और योजनाओं की आवश्यकता होती है। मतलब इसके अंदर क्या होती है, जो शिक्षा है उसके लिए बहुत सारी नीतियों की और योजनाओं की आवश्यकता होती है, प्लान्स और पॉलिसीज बनानी पड़ती हैं। इन नीतियों के निर्धारण में पर्यवेक्षण को शैक्षिक आवश्यकताओं के साथ साथ समाज की आवश्यकताओं का ध्यान रखना चाहिए। नेक्स्ट हम देखेंगे नेतृत्व का प्रशिक्षण प्रदान करना, यानी जो नेतृत्व है उसमें प्रशिक्षण प्रदान करना। शैक्षिक पर्यवेक्षण का महत्वपूर्ण कार्य नेतृत्व का प्रशिक्षण प्रदान करना है, यानी नेतृत्व के लिए प्रशिक्षण, यानी जो एक तरीके से अगर कोई नेतृत्व कर रहा है तो उसके लिए भी उसको एक ट्रेनिंग दी जाती है। नेतृत्व से अभिप्राय व्यक्ति स्वयं की सहायता के लिए अन्य ऐसे व्यक्तियों का चयन करता है जो उसे कार्य में सहायता करें। नेक्स्ट है इसके अंदर थर्ड पॉइंट, जिसके अंदर है शिक्षकों की व्यावसायिक उन्नति एवं कार्यक्षमता में वृद्धि करना, ये भी इसका एक कार्य है। शैक्षिक पर्यवेक्षण का महत्वपूर्ण कार्य शिक्षकों को परामर्श देना, मतलब उस, उनको उनकी काउंसलिंग करना या फिर एज अ काउंसलर उनको कोई सलाह देना, शैक्षिक व्यवस्थाओं में सुधार करना है तथा शिक्षण सामग्री को उन्नत बनाना है। फोर्थ हम देखेंगे इसके अंदर शिक्षण अधिगम स्थितियों का अध्ययन एवं उसमें सुधार, यानी शिक्षा या सॉरी टीचिंग या लर्निंग से संबंधित जो भी अध्ययन है एवं उसमें जो सुधार होने चाहिए उसके लिए पर्यवेक्षण कैसे कार्य करता है। शैक्षिक पर्यवेक्षण का कार्य क्षेत्र पूर्व की अपेक्षा वर्तमान में अधिक है, मतलब पहले की अपेक्षा आज के टाइम पर, प्रेजेंट टाइम पर अधिक है। वर्तमान में शैक्षिक पर्यवेक्षण के अंतर्गत छात्र यानी स्टूडेंट, शिक्षक यानी टीचर, पाठ्यक्रम यानी करिकुलम, पाठ्यपुस्तक यानी जो हमारी बुक्स होती हैं, पाठ्य सामग्री यानी कोई भी ऐसी सामग्री जो पढ़ने के काम आती है, या फिर मूल्यांकन जो इवेल्युएशन होता है, रिजल्ट वगैरह रेडी किया जाता है, पाठ्य सहगामी क्रियाएं यानी पाठ्य से संबंधित कोई भी ऐसी क्रिया है जो उसमें कार्य कार्य कर रही है, ये सभी क्रियाएं क्या होती हैं, सम्मिलित होती हैं किसके अंदर, शिक्षण या फिर अधिगम की स्थितियों का अध्ययन करने में या फिर उसके सुधार में। तो ये सारी चीज़ें, इन सारी चीज़ों का क्या करते हैं, पर्यवेक्षण करते हैं, Supervision करते हैं। नेक्स्ट है इसके अंदर फिफ्थ पॉइंट हमारा, जिसमें है मानव संबंधों को श्रेष्ठ बना बनाना, मतलब जो ह्यूमन रिलेशन है उसको श्रेष्ठ बनाना और अच्छा बनाना एवं सुरुचिपूर्ण अधिगम वातावरण का निर्माण करना। तो इसके अंदर है आगे शैक्षिक पर्यवेक्षक का महत्वपूर्ण कार्य अधिगम को सुरुचिपूर्ण बनाना है। यह कार्य संबंधों को मधुर बनाने से संभव है।
मधुर संभव मधुर संबंध जो है, मधुर संबंध बनाने के लिए शैक्षिक क्षेत्र में लगे सभी व्यक्तियों के प्रति ऐसी भावना प्रकट की जाए जिसमें मानवीय संबंधों की स्पष्ट झलक दिखाई दे। तो ये थे हमारे कुछ पॉइंट्स जिसके अंदर हमने पर्यवेक्षण के कार्य देखे, यानी वर्क या फिर Functions ऑफ Supervision, किस तरीके से सुपरवाइजर Supervision करता है, किस तरीके से कार्य करता है अन्य क्षेत्रों में, अलग-अलग क्षेत्रों में। नेक्स्ट हम देखेंगे पर्यवेक्षण की आवश्यकता यानी नीड ऑफ Supervision. तो इसके अंदर हमारा फर्स्ट पॉइंट है शैक्षिक कौशल का विकास करने हेतु, मतलब जो शिक्षा के कौशल हैं यानी एजुकेशनल स्किल्स हैं उनको विकसित करना, उनका डेवलपमेंट करना, जिससे बच्चों की स्टडी पर प्रभाव पड़ेगा और ऑल ओवर डेवलपमेंट होगा स्टूडेंट का। सेकंड है इसके अंदर शिक्षकों को पर्याप्त प्रशिक्षण देकर आधुनिकीकरण यानी उनको अप टू डेट करना, जैसे कि टाइम के साथ साथ उनको अप टू डेट या फिर अपडेट कर सकें। थर्ड है इसके अंदर शिक्षकों को व्यावसायिक ज्ञान प्रदान कर शिक्षण हेतु तैयार करने हेतु, यानी कि जो शिक्षक को, जो शिक्षक है उनको एक तरीके से व्यवसाय की समझ होनी चाहिए और किस तरीके से वोकेशनल एजुकेशन दी जाती है उसके लिए भी उनको ट्रेनिंग मिलनी चाहिए और शिक्षकों को इसके लिए तैयार किया जाना चाहिए। फोर्थ पॉइंट है हमारा इसके अंदर शिक्षकों को तकनीकी सहायता प्रदान कर शिक्षण को उन्नत बनाने हेतु, यानी शिक्षकों को तकनीकी सहायता प्रदान कर, मतलब उनको टेक्नोलॉजी की समझ होनी चाहिए, टेक्नोलॉजी के लिए उनको हेल्प मिले ताकि वो टेक्नोलॉजी को भी सीखे। जो पुराने टीचर्स हैं उनको टेक्नोलॉजी का ज्ञान नहीं होता और वो जैसे कि आज के टाइम पर भी ऑनलाइन क्लासेस हो रही हैं तो वो उन चीज़ों को हैंडल नहीं कर पाते। अगर उनको टेक्निक टेक्निकल कोई भी चीज़ करनी है टेक्नोलॉजी के ज़रिए तो वो चीज़ वो कर नहीं पाते, तो इसके लिए भी उनको ट्रेनिंग दी जानी चाहिए। फिफ्थ है इसके अंदर हमारा शिक्षकों के निरंतर विकास में सहायता करने हेतु, मतलब जो शिक्षक हैं उनके निरंतर विकास, उनकी भी आ, उनका जो भी विकास है वो भी निरंतर हो, प्रोग्रेस उनकी होती रहे, उसमें भी सहायता करने हेतु पर्यवेक्षण आवश्यक है। नेक्स्ट हम देखेंगे शिक्षकों के शिक्षण एवं कार्य क्षमता में वृद्धि करने हेतु, मतलब जो शिक्षकों का शिक्षण है, टीचर्स की जो टीचिंग है उसके अंदर क्या-क्या नई चीज़ें इम्प्लीमेंट होनी चाहिए, किन चीज़ों का इम्प्लीमेंट होना चाहिए और उनकी जो कार्य क्षमता है यानी जो कार्य करने की एक कैपेबिलिटी है, कैपेसिटी है, उसको और ज़्यादा बढ़ाना, उसके लिए और ज़्यादा कार्य करना और उसमें वृद्धि लाना, ये भी पर्यवेक्षण का एक कार्य है और इसके लिए पर्यवेक्षण आवश्यक है। सेवन पॉइंट है हमारा इसके अंदर लास्ट पॉइंट, जिसके अंदर है शैक्षिक नीतियों का निर्धारण एवं आंतरिक संबंधों को मधुर बनाने हेतु, यानी जो शैक्षिक नीतियां हैं, जो शिक्षा से रिलेटेड पॉलिसीज बनती हैं उसका निर्धारण करना और जो आंतरिक संबंध है, इंटरनल जो रिलेशंस हैं उसको और ज़्यादा मधुर बनाना, ताकि कोई भी कार्य किसी की भी सहायता से या किसी के भी सहयोग के ज़रिए किया जा सके। सो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की वीडियो जिसके अंदर हमने देखा पर्यवेक्षण क्या है, पर्यवेक्षण का क्या अर्थ है, पर्यवेक्षण की क्या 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 परिभाषा है, पर्यवेक्षण क्यों आवश्यक है, पर्यवेक्षण के कार्य क्या क्या है, पर्यवेक्षण का क्षेत्र क्या क्या है। यानी टोटली आज हमने हमारा एक टॉपिक कवर कर लिया जिसके अंदर हमने कई चीज़ें देखी और जो रिलेटेड थी Supervision से, यानी सुपरवाइजर किस तरीके से आ, काम करते हैं स्कूल के अंदर हर क्षेत्र में। सो फ्रेंड्स, आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thank you so much for watching this video. मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट करें।